आपातकाल? हाँ भाई EMERGENCY से रिलेटेड बात हो रही है यहाँ पे। सो बेसिकली आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ EMERGENCY से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन जो आपके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दिए हैं। सबसे मेजर पार्ट कि EMERGENCY होती कितने टाइप की है, है ना? I hope कि ये हम सबको पता होगा, अगर नहीं पता तो आज जान लेते हैं फटाफट से। एक होती है आपकी नेशनल EMERGENCY, एक होती है आपकी स्टेट EMERGENCY, एक होती है फाइनेंशियल EMERGENCY। अब देखो मजेदार बात क्या है कि इनके आर्टिकल, आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, चाहे आप UPSC के एग्जाम्स में बैठो, चाहे एसएससी, चाहे टीचिंग लाइन, मतलब किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये बहुत बेसिक है, हमें पता होना चाहिए, right. So national EMERGENCY 352 article, state EMERGENCY 356, financial EMERGENCY 360। अब आप सोचोगे कि मैम ये आर्टिकल्स तो हमें वैसे भी यूजुअली पता चल ही जाते हैं, आप अलग से क्या बता रहे हो? तो ठहरो थोड़ा सा सब्र, मैं आप लोगों को साथ में एक ट्रिक बता देती हूँ उनको याद करने की, है ना। सबसे देखो मस्त जो ट्रिक है ना फाइनेंशियल की है। फाइनेंशियल मतलब करेंसी से रिलेटेड है, है ना। जब जीरो अंडा हो जाए ना, कुछ ना बचे, ठीक है, सो उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। सो 360 में जो जीरो आ रहा है ना, आप उससे इसको याद रख सकते हो, ओके। अच्छा, इसके अलावा एक चीज और जो इंपॉर्टेंट है, मतलब वो 360 कहते हैं ना, या फिर आप ऐसे कह सकते हो जब आप जैसे ग्लोब को देखते हो ना तो पूरा 360 डिग्री वाला हो जाता है आपका पूरा ऐसे कवर होके, राइट। तो आप ऐसे भी इसको याद रख सकते हो, ठीक है। जब पूरा जीरो अंडा हो जाए कवर होकर, ठीक है, तो 360 हो जाता है, ठीक है। सो एक ही हो गया। अब बात करते हैं स्टेट EMERGENCY की। देखो आप ना ये वर्ड्स पढ़ो, ये अल्फाबेट सॉरी, 1 2 3 4 5, है ना, पांच छह, पांच छह, मतलब ऐसे नॉर्मली कि आप स्टेट को काउंट कर रहे हो तो 5 आ रहा है, 5 6, और सब में 3 कॉमन है, तो ये आपको ऐसे ही याद रह जाएगा, ठीक है। तो 5 6 ऐसे आप याद कर सकते हो, 5 टोटल ये अल्फाबेट्स है, 6 तो वो, ठीक है, मतलब सीरीज में। सबसे इंपॉर्टेंट है नेशनल EMERGENCY, ठीक है, जिससे रिलेटेड हम आगे भी देखेंगे कि कितनी बार लगी, कैसे क्या हुआ, बहुत मजेदार फैक्ट है, सो एंड तक जरूर देखना, ओके। सो नेशनल EMERGENCY का तीन सौ बावन, थ्री फिफ्टी टू, यार वो गाना तो सुना ही है ना, 52 गज का, है ना। सो जो 52 गज होता है आप देखते हो ना, वो पूरा 52 गज, मतलब अगर किसी ने वो देखा होगा, ये हरियाणवी सॉन्ग है एक्चुअली, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अगर नहीं भी सुना होगा तो सुन लेना जाके, थोड़ा सा फन हो जाएगा। अदरवाइज जब हम 52 गज की बात करते हैं तो वो पूरा इतना बड़ा वो मतलब एरिया कवर करता है, तो 52 मतलब पूरा होल नेशन कवर हो रहा है, ओके। सो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, ठीक है, 52 गज के नाम से, ठीक है, मतलब सॉन्ग वाली ट्रिक है बट स्टिल फ्रूटफुल रहेगी, बहुत काम आती है, ठीक है। सो ये आपको हेल्प करेगा। अब इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट बात है, when and why did EMERGENCY happen in India, ठीक है। अब देखो सबसे मजे की बात है कि कितनी बार लगी, क्यों लगी, एटलीस्ट हमें बेसिक तो पता हो ना। बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता होगा कि टोटल कितनी बार लगी है, कितनी बार नहीं लगी है, ठीक है। सो बेसिकली जो नेशनल EMERGENCY है ना वो आपकी इंडिया में 3 बार ही लगी है। अब 3 बारी कब कब लगी है अगर आप लोगों को पता है तो वीडियो पॉज करो और फटाफट से कमेंट में लिख के बताओ मुझे कि इस इस टाइम पर लगी है, ठीक है। नहीं पते, नहीं पता तो आगे कंटिन्यू देखते हैं इसको, राइट।
सबसे इंपॉर्टेंट जो फ़र्स्ट EMERGENCY लगी now I am talking about national emergency तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि अब मैं आपको जो तीन EMERGENCY बता रही हूँ, ये हमारी नेशनल EMERGENCY होंगी ओके तो आपकी फ़र्स्ट लगी थी 1962 के टाइम पर। कब? जब इंडिया और चाइना का वॉर हो रहा था और डिक्लेयर किसने की थी? हमारे प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है? सो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि कब लगी। ये क्वेश्चंस बनता है सीधा सीधा कि नेशनल EMERGENCY कितनी बार लगी है कौन कौन से टाइम पीरियड में लगी है। जानबूझ के कंफ्यूज करने के लिए आपको 65 की वॉर भी दे सकते हैं, जबकि 65 में कोई EMERGENCY नहीं लगी थी, ठीक है? नेक्स्ट है आपका सेकेंड EMERGENCY ये भी नेशनल EMERGENCY है 1971 में। ये प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने क्या किया, इसको डिक्लेयर किया at the time of Bangladesh liberation war, जो आपका 1971 में इंडिया और पाकिस्तान का ही वॉर हुआ, जिसमें बांग्लादेश आपका लिबरेट हुआ, राइट। सो ये उससे रिलेटेड है, ओके। सो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, इसको थोड़ा सा इग्नोर कर देंगे, ये ये गलती से लिख गया है, ठीक है। सो इसके अलावा एक चीज और जो इंपॉर्टेंट है, सो इसको ध्यान रखने की जरूरत है कि किस टाइम पे हुई थी। ध्यान रखना 65 में कोई भी आपकी EMERGENCY नहीं लगी है, तो प्लीज इसको थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट आपकी जो थर्ड EMERGENCY लगी थी वो भी प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने ही लगाई थी, पर ये कोई वॉर के टाइम पर नहीं थी। ये किस चीज के लिए थी? ये सबसे बड़ी बात, ये पॉलिटिकल मूव था, ठीक है। 21 महीने तक लगी रही थी, ठीक है। डार्क चैप्टर माना जाता है इंडिया की डेमोक्रेसी में इसको। और इंदिरा गांधी ने क्यों लगाई थी? अपनी पॉलिटिकल पोजीशन को सेव करने के लिए, राइट। सबसे इंपॉर्टेंट बात डेट कि कब लगी थी, ये क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछे जाते हैं, सो प्लीज इन फैक्ट्स को थोड़ा सा ध्यान रखें। 25 जून 1975 को, ओके। सो आप ऐसे करके इसको याद रख सकते हो कि 25 जून 1975 को इसको क्या किया गया था, इंप्लीमेंट किया गया था, जो थर्ड EMERGENCY है। सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है कि आज तक आपकी फाइनेंशियल जो EMERGENCY है ना, वो आज तक नहीं लगी है, कभी नहीं लगी है, ठीक है। स्टेट EMERGENCY तो लगती रहती है सिचुएशन के अकॉर्डिंग, बट फाइनेंशियल EMERGENCY आज तक नहीं लगी है, तो इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। सो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। बाकी वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत thank you. Like share and subscribe कर देना इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much.